मैं उनके बार में कोई और कॉमेंट महीं हरना चाहती है जी हाँ मुझे मेरा क्लोजर और क्लारिटी मिल गया मैं अभिशेक और अंकिता जी दोनों से जो भी जी जाये खुश रोंगे पिकरस आईसी बोथ अदनास बनास अईशा खान बिग बॉस सत्रा की वो वाइल काट जिनका शो में आने का रीजन था जस्टिस अपनी जर्नी में उन्होंने मुनवर फारुकी से जुड़े कई ऐसे राज बताए जिनने जानने के बाद पूरा सोशल मीडिया हिल गया था और लास्ट विकेंड का वार में शो में आई लाइव ओडियन्स ने उन्हें कम वोट देकर बेघर कर दिया चलिए उनसे बात करके ये जानते हैं कि उनकी लिए फाइनल्स के इतने करीब आकर बेघर होना कैसा है कैसा लग रहा बिग बॉस की दुनिया से बाहरा कर शो से वापस आकर क्या चेंजस फिल करें हैं खुद में बहुत changes feel किये और लोगों के भी personalities के बारे में इतने अलग-अलग personalities के साथ रहे कि बहुत चीज़े सीखने भी मिली है खुद के बारे में एक change लेकर आई हूँ मैं mentally, physically, emotionally बहुत ज्यादा strong हुआ अप सो बहुत अच्छी learning थी Of course, it's disappointing for me and my audience, but I respect the decision that has been taken and मैं अपनी journey से बहुत खुश हूँ क्या आपको लगा था अंकिता, मुनवर और मनारा जैसे famous लोगों के हूते हुए भी आप winner बन सकती थी? I don't think so, show is about कौन famous है, कौन नहीं, show is about कौन real और किसकी personality लोगों को पसंदाती है आपकी justice के demand पूरी हुई या नहीं? जी हाँ, मुझे मेरा closure और clarity मिल गई है मुनवर फारुकी को कैसे define करेंगी आप? मैं उनके बार में कोई और comment नहीं करना चाहती है Show में सबसे strong bond किसके साथ बना? अभिशेक और अंकेता जी के साथ बहुत अच्छा रिष्टा बना अभिशेक के साथ सारा game name हो जाता था और मैं उसके साथ एक बहुत fun zone और बहुत मस्ती वाला zone चलता था अँड अंकेता जी के साथ बहुत ही respect और एक sister वाली feeling रही गया शो में किसका रिष्टा सबसे real था? मेरा और अभिशेक का अब शो के बाद आगे क्या plans है? करियर सीम जो मैं शो से पहले करती थी अपना acting career पर focus में शो के बाद करूँ रहा आपके हिसाब से Big Boss सत्रा का winner कौन है? मैं अभिशेक और अंकिता जी दोनों से जो भी जी जाये खुश रहूंगे because I see both of the man's बेना से